अरे छुट्टे हुई, मैंने सुना है jay shah को icc का chairman बना दिया छुट्टे हुई।
chairman, इसका क्या मतलब होता है छोटे भाई?
देवर देवर, चेयर बोले तो कुर्सी और मैन बोले तो आदमी, यानी कि chairman बोले तो कुर्सी बेचने वाला रे बाबा।
ऐसा है तो जब भी मैं कुर्सी खरीदूंगा तो अच्छा डिस्काउंट मिलेगा।
आइया मेरे लिए एक डबल बेड दो जी, आखिर कब तक मैं सिंगल बेड पे सोएगा जी? अरे कुर्सी मैन के पास पलंग नहीं मिलेगा, साला पलंग तोड़ के ही का। अबे गवार लोग, chairman मतलब कुर्सी का आदमी नहीं, आदमी ने तो क्या औरत है कि रे बाबा। अबे चुप, icc का chairman मतलब पहले jay shah जैसे बीसीसीआई को चला रहा था, अब icc को चलाएगा। हम देखो, मैं पढ़ा लिखा तो नहीं हूँ, लेकिन रोहित ने जो कहा वो सबसे अच्छा है। और chairman बनता ही मैंने कुछ रूल्स बनाए हैं। पहला, चैंपियंस ट्रॉफी pakistan में नहीं होगा, दूसरा, babar azam नंबर वन नहीं रहेगा, और तीसरा, सारे फाइनल्स अहमदाबाद में होंगे।
भाईजान कह दो कि ये झूठ है, ऐसा मजाक नहीं करते भाईजान।
एक और रूल रह गया, हमारा आखिरी रूल ये है, pakistan और जिम्बाब्वे का कभी सीरीज नहीं होगा।
भाईजान इससे अच्छा तो जहर दे के मार दो मुझे।
babar भाई तू क्या चाहता है, ये तेरे मर्डर केस में जेल चला जाए?
भाईजान बात वो नहीं है, किसको chairman बना दिया? jay shah ने कभी अपनी जिंदगी में cricket खेला भी है?
जो लोग मुझे ताने मारता है, तुम बताओ तुमने अपनी जिंदगी में क्या उखाड़ा है? बता भाई babar, आखिर कितनी सेंचुरी है तेरी?
भाईजान वनडे में 19, ओवरऑल 31 इंटरनेशनल सेंचुरी है मेरे।
अच्छा है, तू रहना दे। ओ हार्दिक, बता भाई तेरा क्या रिकॉर्ड है? अरे छुट्टे हुई, मेरी तो एक सेंचुरी है, लेकिन बहुत सारे मैच मैंने जिताए हैं छुट्टे हुई। तेरा भी अच्छा है। एक काम करो, तुम लोग कमेंट करके बताओ तुम्हारा हाईएस्ट स्कोर कितना है, सड़क से उठा के स्टार बनाऊंगा मैं। आइया विराट भैया, तुम भी कुछ बोलो ना जी, तुम इसके बारे में क्या सोचता जी?
भीगे होठ तेरे, प्यासा दिल मेरा।
आए मैं इसके बारे में क्यों सोचूं, घर पे मेरे बीवी बच्चे हैं। अबे भाई सोचना मतलब उस तरीके का सोचना नहीं। अरे कोई बीच में ना बोले, ये हमरा आपसी मामला है। अरे तेरे बैगन का आपसी मामला, ये सिर्फ तेरी सोच है, मुझे बीच में मत घसीट इसमें। आइया विराट भैया तुम डरो मत, मैं अनुष्का भाभी को इसका बारे में सब कुछ बताता जी।
अच्छा है, फिर तो ये अय्यर का करियर यहीं पे खत्म होता है।
वाह सरकार, तुमने तो दिल खुश कर दिया मेरा। ऐसी ऐसी स्क्रिप्ट बनाओ, हर मैच में अय्यर ज़ीरो पे आउट होना चाहिए।
आया यह तो तुम्हारे वास्ते बुरा होता जे। मैं बाहर रहूँगा, तुम टीम में रहोगे और तुम्हारे घर पे कोई नहीं होगा, तुम समझता ना जे।
सरकार, ये हमेशा मेरे साथ ही क्यों होता है सरकार?